बच्चों, आज के इस वीडियो में सभी का स्वागत है और आज हम लोग पिछले वीडियो में शुरू किए गए पाठ चतुर्था पाठः चलचल पुरतो निधेहि चरणम का अभ्यास में दिए गए प्रश्नों को करेंगे। तो इसमें हम लोग जो सबसे पहला प्रश्न दिया गया है वह पेज नंबर है ट्वेंटी टू और रुचिरा तृतीय भाग कक्षा आठ की संस्कृत की पुस्तक है और इसमें हम लोग चौथे पाठ का पहला प्रश्न देख रहे हैं। इसमें पाठे दत्तम गीतम सस्वरम गायत लिखा हुआ है, जो हम लोगों ने पिछले वीडियो में पढ़ा है। अब यहाँ पर हम लोग दूसरे प्रश्न से शुरुआत करेंगे। तो सभी अपने किताब में ट्वेंटी टू पेज नंबर निकाल लेंगे और उसमें हम लोग पहला प्रश्न देखेंगे। पहला प्रश्न हो गया, अब दूसरा प्रश्न करेंगे। अधोलिखितानां प्रश्नानाम उत्तराणि एक पदेन लिखत। निम्नलिखित, अधोलिखितानाम का मतलब होता है निम्नलिखित। निम्नलिखित प्रश्नों का उत्तर एक पद में लिखें। तो यहाँ पर प्रश्नों का उत्तर एक पद में लिखना है और इसमें जो है वो वाक्य नहीं लिखना है, केवल पद में, एक पद में उत्तर लिखना है। तो इसमें जो पहला प्रश्न दिया हुआ है क, स्वकीयम साधनम किम भवति, अपना साधन क्या होता है। तो बलम स्वकीयम भवति साधनम, ये पंक्ति आई है इस गीत में। तो यहाँ पे हम लोग शुरू करेंगे उत्तर दो का क, यहाँ पे आ जाएगा बलम यानी कि बल, तो किम की जगह पर हो जाएगा बलम। और ख है पथि के विषमाह प्रखराह, पथि का अर्थ होता है रास्ता, रास्ते में के मतलब कौन, विषमाह प्रखराह, विषम और असमान और तीक्ष्ण है, नुकीले हैं। तो यहाँ पे पाषाणाह पत्थर, तो यहाँ पे हो जाएगा पाषाणाह अर्थात पत्थर। और अब है यहाँ ग, और ग में है सततम किम करणीयम। सततम मतलब लगातार, किम करणीयम क्या करना चाहिए, तो सदा अपने ध्येय को याद रखना चाहिए। तो ध्येय स्मरणम, यहाँ पर वन एक पदेन में आ जाएगा ध्येय स्मरणम, अपने लक्ष्य को स्मरणम मतलब याद रखना, ध्येय स्मरणम। और अब है यहाँ पे एतस्य गीतस्य रचयिता कः, यहाँ पर एतस्य गीतस्य रचयिता कः, तो श्रीधर भास्कर वर्णेकरः, तो श्रीधर भास्कर श्रीधर भास्कर वर्णेकरः। तो यहाँ पर ये इस कवि के गीत के रचयिता हैं, लेखक हैं श्रीधर भास्कर वर्णेकर। सः कीदृशः कविः मन्यते। सः मतलब वह, यहाँ पे वह से तात्पर्य है श्रीधर भास्कर वर्णेकर से कि वे कैसे कवि माने गए हैं। तो यहाँ पर ऊपर जो शुरुआत है पाठ की, वहाँ पे दूसरी पंक्ति में लिखा है कि इसके प्रणेता राष्ट्रवादी कवि हैं, तो ये राष्ट्रवादी कवि मन्यते। तो यहाँ पर इसका उत्तर हो जाएगा राष्ट्रवादी। तो राष्ट्रवादी ये आ, माने गए हैं कवि। तो यहाँ पे हम लोगों ने दूसरा प्रश्न किया और अब हम लोग यहाँ पर करेंगे आ, तीसरा प्रश्न है, मंजूषातः क्रियापदानि चित्वा रिक्त स्थानानि पूरयत। मंजूषातः का अर्थ है मंजूषा से, जो यहाँ पे बॉक्स दिया गया है उस मंजूषा से क्रियापदानि चित्वा, क्रियापद चुनकर रिक्त स्थानानि पूरयत, खाली जगह भरें। तो यहाँ पर पहला यथा करके उदाहरण दिया हुआ है, जैसे यहाँ पे निधेहि, यहाँ पे जो मंजूषा में शब्द दिया है पहले हम लोग उसको देखेंगे। निधेहि अर्थात रखना, विधेहि करो, जही ही छोड़ दो, देहि मतलब दो, भज मतलब भजो, चल मतलब चलना और कुरु मतलब करना। तो यहाँ पे है यथा त्वम पुरतः चरणम निधेहि, तुम सामने चरण रखो, कदम रखो। तो यहाँ पे क है त्वम विद्यालयम, तुम विद्यालय, तो हम लोग क्या वाक्य पूरा करेंगे, चलो, तो तुम विद्यालय चलो। तो यहाँ पे चलो के लिए चल का प्रयोग है, तो उत्तर यहाँ पे तीन का उत्तर हम लोग लिखेंगे और उत्तर तीन के क में खाली जगह में हम लोग भरेंगे चल, यानी कि चलो। और अब है यहाँ पे ख राष्ट्रीय अनुरक्तिम, राष्ट्रीय यानी कि राष्ट्र पर, अनुरक्तिम यानी कि प्रेम स्नेह क्या करना चाहिए, रखना चाहिए। तो इसके लिए हम लोग खाली जगह में भरेंगे विधेही, विधेही का अर्थ होता है रखना, तो यहाँ पर विधेही का अर्थ हो गया रखना और राष्ट्रीय अनुरक्तिम विधेही, राष्ट्र पर अनुरक्ति रखो। और अब हम लोग यहाँ पे अगला प्रश्न देखेंगे, मह्यम जलम, मह्यम जलम मुझे जल, मुझे पानी, देहि दो, मुझे पानी दो, मुझे जल दो। तो देने के लिए यहाँ पे देही का प्रयोग करेंगे, देही।
और अब है यहाँ पर घ, मूढ़ मूढ़ जही ही धनागम तृष्णाम, मूढ़ जही ही धनागम तृष्णाम, यानी कि हे मूर्ख, जही ही मतलब छोड़ दो, धनागम तृष्णाम धन पाने की लालसा, रुपए पैसे की धन की लालसा छोड़ दो। तो यहाँ पे जही ही, जही ही का प्रयोग करेंगे घ में, जही ही यानी कि छोड़ दो। और अब है यहाँ पे अंगा है भज, यहाँ पे गोविंदम पद दिया है और गोविंदम, गोविंद कहते हैं भगवान को, तो भज गोविंदम, भगवान का भजन करना चाहिए। तो यहाँ पर हम लोग अंग में भरेंगे भज, खाली जगह में भरा जाएगा भज, और इसका अर्थ हो जाएगा भज गोविंदम, गोविंद का यानी कि भगवान का भजन करो। और च है सततम ध्येय स्मरणम कुरु, सततम, सततम मतलब लगातार, ध्येय स्मरणम अपने लक्ष्य का स्मरण, कुरु मतलब करो, तो यहाँ पे कुरु आ जाएगा। तो इस तरह से अपने लक्ष्य का स्मरण करो। तो यहाँ पे हम लोगों ने तीसरा प्रश्न कर लिया और अब हम लोग आगे बढ़ेंगे चौथे प्रश्न की ओर और देखते हैं चौथे प्रश्न में क्या दिया हुआ है। तो चौथे प्रश्न में हम लोग आम और न दिया हुआ है, जिसमें कि खाली जगह, जिसमें कि बॉक्स बना हुआ है और उसमें जो है आम और न भरना है। तो इसको हम लोग यहाँ पे करेंगे आम और न का चौथा प्रश्न। इसमें अ और आ दो तरह के प्रश्न दिए गए हैं। सबसे पहले हम लोग इसमें अ का करेंगे। यहाँ पर उत्तर फोर है ये और इसका पहले अ करेंगे। तो अ में हम लोग सबसे पहले करेंगे यहाँ पे चौथे का अ। इसमें एक उदाहरण देकर समझाया हुआ है और यथा पुरतः चरणम निधेहि, जैसे पुरतः मतलब सामने, चरणम मतलब चरण पैर, निधेहि मतलब रखो। तो यहाँ पर आम यानी कि हाँ, आम का अर्थ होता है हाँ और न का अर्थ होता है नहीं। और इसमें क दिया हुआ है निज निकेतनम गिरि शिखरे अस्ति। तो पुरतः यहाँ पे जो उदाहरण दिया हुआ था उसमें ये है अर्थ इसका कि पुरतः चरणम निधेहि, पुरतः मतलब सामने, चरणम मतलब पैरों को, कदमों को, निधेहि मतलब रखो। तो इसमें जो है ये बिल्कुल सही कहा गया है और गीत में इसका वर्णन है। तो यहाँ पर आम लिखेंगे, हाँ जिसका अर्थ होता है।
और क है निज निकेतनम गिरि शिखरे अस्ति। निज निकेतनम अपना घर, गिरि शिखरे पर्वत की चोटी पर, अस्ति मतलब है। तो ये भी बिल्कुल सही है क्योंकि इस गीत में आया है ये पंक्ति कि जो है गिरि शिखरे ननु निज निकेतनम। तो यहाँ पर हम लोग क में आम भरेंगे क्योंकि ये बिल्कुल सही कहा गया है। और ख है स्वकीयम बलम बाधकम भवति। बाधक मतलब कि जो रुकावट डाले, अपना बल रुकावट नहीं डालता है, अपना बल तो अपना साधन है। बलम स्वकीयम भवति साधनम। तो यहाँ पर हम लोग इसको गलत करेंगे, न लिखेंगे क्योंकि ये यहाँ पे गलत लिखा है, साधकम होना चाहिए। अब ग है पथि हिंस्राह पशवः न सन्ति। पथि मतलब रास्ते में, हिंस्राह पशवः हिंसक जानवर, न संति मतलब नहीं है, लेकिन ऐसा गीत में नहीं कहा गया है। वहाँ पे तो ये कहा गया है कि वहाँ पे पत्थर भी नुकीले हैं, असमान है और हिंसक जानवर है, भयानक जानवर है। तो ये पंक्ति गलत है। तो इसमें जो कथन कहा गया है वो गलत है, तो इसके लिए न का प्रयोग करेंगे। और अब है घ, गमनम सुकरम अस्ति। गमनम मतलब जाना, सुकरम मतलब आसान, अस्ति मतलब है। तो ये यहाँ पे उल्टा लिखा हुआ है, गमनम सुदुष्करम अस्ति, गमनम सुदुष्करम। तो यहाँ पे ये न है क्योंकि ये गलत है। और अब है सदैव अग्रे एव चलनीयम। सदैव मतलब हमेशा, अग्रे एव आगे ही, चलनीयम मतलब चलना चाहिए। ये बिल्कुल सही है। पाठ का नाम ही है चल चल पुरतो निधे ही चरणम, कि चलो चलो आगे कदम बढ़ाओ, तो इसलिए ये बिल्कुल सही है। तो इसके लिए हम लोग यहाँ पर लिखेंगे आम। तो ये हम लोग का हो गया चौथा प्रश्न, और इसमें पूरे पांच प्रश्न हैं और एक उदाहरण को ले लिया जाए तो पूरे छः हैं। तो यहाँ पे अब हम लोग आ वाला करेंगे। आ में जो है वो लिखा है वाक्य रचनया अर्थ भेदम स्पष्टीकुरुत। वाक्य रचना करके अर्थ का भेद स्पष्ट करें। तो यहाँ पर हम वाक्य नहीं लिखवाएंगे क्योंकि अलग-अलग विद्यार्थी अलग-अलग तरीके से वाक्य बना सकते हैं। तो वाक्य बनाओ, वाक्य में प्रयोग करो, ये सभी विद्यार्थी अपने से करेंगे। इसमें पाठ से भी यहाँ पे सहायता ली जा सकती है और अपने से भी छोटा-छोटा वाक्य बनाया जा सकता है।
तो यहाँ पर पाठ रचना से अर्थ भेद स्पष्ट करना है। परितः, परितः का अर्थ होता है चारों ओर। तो यहाँ पर ग्रामम परितः वृक्षाः सन्ति, गांव के चारों ओर पेड़ हैं। ग्रामम परितः वृक्षाः सन्ति। तो विद्यालयम पुर, यहाँ पे विद्यालयम परितः भी हो सकता है, विद्यालयम परितः वृक्षाः सन्ति। और पुरतः दूसरा पद दिया हुआ है पुरतः, पुरतः का अर्थ होता है सामने। तो यहाँ पे सामने के लिए जो है वो सीतायाः पुरतः रामः चलति, सीता के सामने राम चलते हैं। और नगः, नगः कहते हैं पर्वत को, तो हिमालयः नगः अस्ति, हिमालय पर्वत है। नागः, और नाग कहते हैं सर्प को, तो यहाँ पर नाग जो है वो पर्वतस्य मार्गः, यहाँ पर शेषनागः सर्वोच्चः भवति, शेषनागः जो है वह विशालः भवति, ऐसे भी हम लोग बना सकते हैं। और आरोहणम, आरोहणम का मतलब होता है चढ़ना और अवरोहणम का मतलब होता है उतरना। तो पर्वतस्य आरोहणम सुखदम भवति और पर्वतस्य अवरोहणम रोमांचकम भवति। उतरना और चढ़ना दोनों जो है बहुत जो है सुखदाई होता है, सुखदम भवति। और विषमाः समाः, विषमाः पाषाणाः सन्ति, मार्गे विषमाः पाषाणाः सन्ति। समाः, समाः का अर्थ होता है एक समान। तो यहाँ पर राजपुत्राः नृपेण समाः भवन्ति, राजपुत्र राजा के समान होते हैं। तो यहाँ पर वाक्य रचना करके अर्थ बताना है। और पांचवा है, पांचवा प्रश्न अब हम लोग देखेंगे। पांचवें प्रश्न में दिया हुआ है कि मंजुषातः अव्यय पदानि चित्वा रिक्त स्थानानि पूरयत। मंजूषा से अव्यय पद चुनकर खाली जगह भरो। एव, खलु, तथा, परितः, पुरतः, सदा और विना। तो यहाँ पर एव का अर्थ होता है ही, खलु का अर्थ होता है निश्चित रूप से, तथा का अर्थ है वैसा, परितः मतलब चारों ओर, पुरतः मतलब सामने, सदा मतलब हमेशा और बिना मतलब बिना, उसके बिना। तो विद्यालयस्य यहाँ पर आएगा पुरतः एकम उद्यानम अस्ति, विद्यालय के सामने एक बगीचा है। तो यहाँ पे हम लोग पांचवें का करेंगे उत्तर पाँच, इसका आ जो है वो स्वयं से बनाएंगे वाक्य। तो अब हम लोग उत्तर पाँच का करेंगे और इसमें खाली जगह में भरेंगे पुरतः।
खाली जगह में भरा जाएगा पुरतः। और अब है ख, सत्यम जयते, सत्यम एव जयते, ये बहुत ही प्रसिद्ध है। सत्यमेव जयते जो होता है उसमें सत्यम का म और एव सत्यमेव होता है, तो सत्यम और एव होता है, म और ए मिलकर, ए मिलकर मेव हो जाता है, तो सत्यमेव जयते। और ग है किम भवान स्नानम कृतवान, क्या आप स्नान किए? यहाँ पे खलु, खलु का यहाँ पे प्रयोग है। और अब है घ, सह यथा चिंतयति तथा आचरति। घ सह यथा चिंतयति, यहाँ पे तथा, यथा के साथ तथा का प्रयोग होता है वाक्य में, जैसा वैसा, तो यहाँ पे यथा के साथ तथा का प्रयोग होगा। तो ये चार यहाँ पे प्रयोग हुआ है। और आगे दिया हुआ है ग्रामम, यहाँ पे आ जाएगा परितः, ग्रामम परितः गांव के चारों ओर वृक्षाः सन्ति। तो यहाँ पे अंक हम लोग यहाँ लिख दे रहे हैं, ग्रामम परितः। विद्याम जीवनम वृथा, विद्याम विद्या के बिना, जीवनम जीवन, वृथा मतलब व्यर्थ है। तो यहाँ पे विद्याम विना, विना का प्रयोग होगा। और फिर है छ, भगवंतम भज, भगवान को भजो। तो यहाँ पे आ जाएगा सदा, सदा मतलब हमेशा, सदा का अर्थ होता है हमेशा। भगवंतम भज, सदा भगवंतम भज। और अब है यहाँ पे छठा, विलोम पदानि योजयत, विलोम पद को जोड़ो। विलोम पद उल्टा अर्थ देने वाला होता है, विपरीत अर्थ को बताने वाला होता है। तो यहाँ पे जो पद दिया हुआ है उसमें है पुरतः, पुरतः का अर्थ होता है सामने, स्वकीयम मतलब अपना, भीति मतलब डर, और भय जिसको कहते हैं अनुरक्ति है, अनुरक्ति, गमनम यानी कि जाना। और इसके दूसरे वाली तालिका में जो दिया है विरक्ति है यानी कि विरक्ति, उसको छोड़ देना, और आगमनम मतलब आना, पृष्ठतः पीछे, परकीयम यानी कि दूसरे का, साहसः मतलब साहस। तो यहाँ पे हम लोग शुरू करते हैं।
प्रश्न हम लोग छः करेंगे, जिसमें कि विलोम पद लिखना है। और विलोम पद में सबसे पहले हम लोग यहाँ पर करेंगे पुरतः लिखेंगे यहाँ पे उत्तर छः है। और इसमें नंबर तो नहीं डला हुआ है, लेकिन हम लोग यहाँ पे नंबर डाल दिए हैं। तो यहाँ पे पहला जो है वो पुरतः, पुरतः के आगे हम लोग लिखेंगे पुरतः पृष्ठतः। पुरतः का अर्थ होता है सामने, तो इसका हो जाएगा पृष्ठतः, पृष्ठतः। और स्वकीयम, स्वकीयम का हो जाएगा परकीयम, स्वकीयम इसका हो जाएगा परकीयम। और अब है यहाँ पे भीति, भीति, भीति का अर्थ हो जाएगा साहस। भीति का अर्थ होता है डर और साहस का अर्थ होता है साहसी होना। और यहाँ पर अनुरक्ति का विरक्ति, अनुरक्ति, अनुरक्ति इसका हो जाएगा विरक्ति। और फिर है गमनम का आगमनम, यहाँ पे गमनम आगमनम, गमनम का आगमनम। तो इस तरह से यहाँ पर विलोम पद को जोड़ा गया। और अब हम लोग आगे प्रश्न की ओर बढ़ते हैं और उसमें दिया हुआ है कि अ और आ, यहाँ पर दो प्रश्न दिए गए हैं और इसको करने के लिए धातु रूप की सहायता लेनी होगी और उसमें लोट लकार, लट लकार, लोट लकार और विधिलिंग लकार, इन तीनों लकार का यहाँ प्रयोग है। और ये पूरी तालिका बनी हुई है और इसमें खाली जगह भरना है। तो सबसे पहले हम लोग सातवें प्रश्न का अ करेंगे, जिसमें लिखा है कि लट लकार पदेभ्यः, लट लकार के पदों का को लोट विधिलिंग लकार पदानाम निर्माणम कुरुत, लोट और विधिलिंग लकार के पद में निर्माण करना है। यानी कि यहाँ पर लट लकार में जो पद दिया गया है उसे हमें लोट लकार और विधिलिंग लकार में बदलना है। उसमें क्या बनेगा उसी वचन और उसी पुरुष में। तो ये हो गया है पूरा। तो हम लोग अब यहाँ पर उसी तरह से यहाँ पे तालिका बनाएंगे और उत्तर सात है ये और इसका अ है और इसमें हम लोग लट लकारे, लोट लकारे और विधिलिंग लकारे यहाँ पे दिया हुआ है। तो लोट लकार और विधिलिंग लकारे, लट लकार तो शब्द दिया हुआ है उसी में, विधिलिंग लकारे। तो यहाँ पर ये पद दिया हुआ है। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर पहला लेंगे पठति, जो लट लकार का है। इसमें पठतु और पठेत ये तो पहले से लिखा हुआ है यहाँ पर, तो हम लोग दूसरा लेंगे खाली जगह वाला। तो खेलसी, खेलसी को बदलना है लोट लकार में और विधिलिंग लकार में। और सबसे पहले ध्यान ये देना है कि खेलसी जो है वो मध्यम पुरुष एक वचन में आता है, जैसे पठ धातु से पठसी, खेल धातु से खेलसी। तो यहाँ पर खेलसी मध्यम पुरुष एक वचन का है, तो हम लोग लोट लकार और विधिलिंग लकार में भी मध्यम पुरुष एक वचन में ही पद बनाएंगे, पद लिखेंगे। तो यहाँ पर पहला है खेलसी और खेलसी में है खेल, खेल का अर्थ होता है खेलना, लेकिन यहाँ पे लोट लकार के मध्यम पुरुष में जो है इसका रूप बनता है खेल। और अब है यहाँ पे विधिलिंग लकार, विधिलिंग लकार में बनाना है तो खेलेह, खेले हो जाएगा। और अब है यहाँ पे दूसरा खादंती, खादंती है और खादंती को हम लोग बनाएंगे खादंतु और खादेयुः। यहाँ पर खादंतु लोट लकार में खादंतु और खादेयुः बहुवचन में, खादेत खादेताम खादेयुः। और अब है पिबामी, पिबामी है। पिबामी जो है वो उत्तम पुरुष एक वचन का है, तो यहाँ पर लोट लकार और विधिलिंग लकार का रूप भी लोट जो है वो उत्तम पुरुष एक वचन का बनेगा। तो यहाँ पे पिबानी यहाँ पर हो जाएगा पिबानी और पिबेयु।
पिबानी और पिबेयु, नहीं पिबानी और यहाँ पे पिबेयु तो इसी का हो गया, यहाँ पे विधिलिंग लकार का लिखना है बहुवचन, तो विधिलिंग लकार में हो जाएगा पिबेयम, पिबेत पिबेताम पिबेयम, क्योंकि उत्तम पुरुष एक वचन का यहाँ पे लिखना है। और अब है हसतः। हसतः में जो है हसता हसती हसतः, ये लट लकार का प्रथम पुरुष का द्विवचन है, तो यहाँ पे नयाम हसताम, यहाँ पर बनेगा हसताम, और विधिलिंग लकार में हो जाएगा हसेताम, हसेताम, यहाँ पर हसेताम हो गया। और अब है नयामः, नयामी नयामः, तो इसमें भी जो है उत्तम पुरुष बहुवचन का रूप है ये, तो नयाम और नयेम, नयाम और नयेम, नी धातु का अर्थ होता है ले जाना, तो यहाँ पे नयेम हो गया। और अब है आ यहाँ पे दिया हुआ है अधोलिखितानि पदानि, तो यहाँ पर अधोलिखितानि पदानि निर्देशानुसारम परिवर्तयत, नीचे लिखे यहाँ पे नीचे लिखे पदों का, यानी कि यहाँ पे जो नीचे लिखे पद हैं उनका जो है वो पद के अनुसार जैसा कि यहाँ कोष्टक में दिया हुआ है उसके अनुसार उसको बदलना है। तो इसको करने के लिए सबसे पहले ये ध्यान देना है कि कोष्ठक में कौन सी विभक्ति कौन सा वचन लिखा हुआ है और उसी के अनुसार उसको बदलना है। तो इसमें जैसे कि इससे पहले वाला इसका अ वाला था, तो इसमें पहले ये ध्यान देना होता है कि ये पद किस पुरुष और किस वचन का है ये, और उसी पुरुष और उसी वचन में इनको बदलना होता है। जो यहाँ पे दिया हुआ है लोट लकार में और विधिलिंग लकार में उसे बदलना होता है। तो इसमें जो है हम लोग इसको बदले और अब हम लोग यहाँ पे आ वाला करेंगे, अधोलिखितानि पदानि निर्देशानुसारम परिवर्तयत। तो यहाँ पे नीचे लिखे पदों को निर्देश के अनुसार बदलना है। तो यहाँ पे गिरि शिखरे, तो गिरि शिखर है तो सप्तमी एक वचने है, तो सप्तमी एक वचन में इसको बदलना है, तो गिरि शिखरे हो गया। ये यहाँ पर लिख के बताया गया है कि गिरि शिखरे जो है यहाँ पर एक वचन है। और अब है यहाँ पे पथिन, पथिन दिया हुआ है और पथिन जो है सप्तमी एक वचने, सप्तमी एक वचन में लिखना है। तो हम लोग यहाँ पर अब शुरू करते हैं निर्देशानुसार पद को लिखने के लिए। तो सबसे पहले जो यहाँ पे दिया हुआ है वह है पथिन, यहाँ पे आ हो जाएगा, ये पथिन दिया हुआ है। इसका हम लोग को सप्तमी एक वचने, एक वचन में लिखना है, तो इसका हो जाएगा पथि, ये खाली जगह में लिखा जाएगा। और अब है राष्ट्र देश, इसको चतुर्थी विभक्ति में लिखना है, तो यहाँ पर हो जाएगा राष्ट्राय। सब चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग के लिए अर्थ में होता है, तो यहाँ पर के लिए अर्थ हो गया राष्ट्राय। अब है पाषाण, सप्तमी एक वचने, पाषाण का हम लोग लिखेंगे पाषाणे। और यान है द्वितीया बहुवचने, द्वितीया बहुवचने यानानी, तो यहाँ पे यान से यानानी हो जाएगा, यान द्वितीया बहुवचन में यानानी। यानम याने यानानी होता है। और यानम जो है वो नपुंसक लिंग शब्द है, तो द्वितीया और प्रथमा इसमें एक जैसा होता है। अब है शक्ति, शक्ति है प्रथमा एक वचन है तो शक्ति हो जाएगा यहाँ पे शक्ति। और अब है पशु, इसका सप्तमी बहुवचन में करना है, पशु पद है और पशु में पशुषु, पशुषु हो जाएगा यहाँ पर। तो इस तरह से यहाँ हम लोगों ने इसमें जो विभक्ति और वचन लिखा हुआ था उसी में इसको बदला गया है। तो यहाँ पर हम लोग करेंगे जो है प्रथमा विभक्ति एक वचन में शक्ति को बदला गया और पशु जो है वो सप्तमी बहुवचन में बदला गया। और अब यहाँ पर योग्यता विस्तार दिया हुआ है और योग्यता विस्तार में हम लोग यहाँ सभी प्रश्नों का उत्तर कर लिए हैं और योग्यता विस्तार सभी बच्चे पढ़ेंगे। और इसमें न गच्छति इति नगः, पतन गच्छति इति पन्नगः, उर्षा गच्छति इति उर्गः, वसुधार्यति इति वसुधा और खे आकाशे गच्छति इति खगः, सरत इति सर्पा। तो ये जानकारी के लिए दिया गया है। तो इसी के साथ आज का वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। धन्यवाद।